मेरे प्यारे साथियों नमस्कार आज 22 फरवरी 2019 है दिन है शुक्रवार और आज के इस AFEIS.com के लाइफ मैनेजमेंट में मैं डॉक्टर विजयागरवाल आप सभी का हारदी कुरूट से स्वागत करता हूँ फरिंट्स आज के इस लाइफ मैनेजमेंट में मैं कल किये गए वायदे को निभाना चाऊंगा और आपको मालूम है कि पिछले कुछ दिनों से हम लोग भाशा पर बात कर रहे हैं अलाकि किसी से कहिए कि तीन चार दिनों से भाशा पर बात की जा रही है तो वो सीदे सीदे यही कहेंगे कि क्या भाशा पर भी बात करने की जरूरत होती है क्या यह भी कोई ऐसा टॉपिक है जिस पर बात की जा सके और वो अपने ढंग से गलत नहीं कह रहे हैं इन सबका हम सबके पास अनुभव तो है, एशास तो है, लेकिन इसकी जरूरत का अनुभव नहीं है, आप कह लीज़े, हमारे दिमाग ने अभी तक इस बात को स्विकार नहीं किया है, कि नहीं, मुझे अपनी भाशा को दुरुस्त करना है। जबकि इतिहास इस बात का गवाह है, फ्रेंड्स के किस तरीके से भाशा ने इतिहास के लोगों को जबरदस्त ताकत प्रदान की है। जबकि जो आटोबाइग्राफी है, मेरा संगर्श, मीन कैम्फ, उसको पढ़ करके देखिए। जगा जगा पर आप पाएंगे कि हिटलर किस तरीके से भाशा का इस्तिमाल करता था, भाशा पर मेहनत करता था और केवल भाशा पर ही मेहनत नहीं करता था। जबकि जहां भी उसे भाशन देना है, अपनी बात कहनी है, उस पूरे के पूरे वाता वरण पर उसका ध्यान रहता था, ताकि उसकी भाशा का जबरदस्त प्रभाव सुनने वालों पर पढ़ सके। चले हिटलर की क्या बात करें, आप हमारे यहां ही देखे, पंडित नहरु को देखे, जब आरला नहरु जी की कभी भाशा पर आप ध्यान दीजे, उनके भाशन हैं, उनके भाशनों को पढ़ ही, तो लगीगा कि ये किसी राजनेता के भाशन से अधिक, ये किसी साहितिकार के लेख हैं, कितने खुबसूरत तरीके से, कितने अच्छे अंदाज में वो अपनी बाते रखते हैं, उनको तो आप लोगों ने लाइफ नहीं सुना होगा, लेकिन अटल विहरी वाजपेई जी को शायद सुनने का आप लोगों को आउसर मिला हो, बिल्कुल ज उतार चड़ाओ आने चाहिए, जो रुकना चाहिए बोलते समय, कितने खुबसूरत तरीके से वो अपनी बाते रखते हैं, वाजपेई जी और उनकी जो सबसे बड़ी ताकत थी, लेकिन एक राजनेता के रूप में उनकी जो सबसे बड़ी ताकत जो मैं समझ पाया हूँ, वो भाशा थी, अगर अभी हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को देखें, तो भाशा पर ध्यान दीजें, तो आप देखेंगे कि वो कुछ बहुत खुबसूरत शब्दों का प्रयोग करते हैं, उनकी भाशा में आपको अनुप्रा सलंकार मिलेगा, संकल्प, सम् स, स, इस तरह के प्रयोग खुब मिलते हैं और वो बड़े प्रभावित भी करते हैं, भाशा के इस तरह पर, आप चर्चिल को देखें, वेंस्टर चर्चिल जो सेकेंड वर्ड वार के समय में ब्रिटेन के प्रधान मंत्री थे, उनकी भाशा कभी आप देखें, पढ़ करक मैं आपको इसके बारे में एक उदाहरण याद दिलाना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने फिल्म उम्राव जान देखी हो तो, फिल्म उम्राव जान, फिल्म उम्राव जान में एक चोटा सा प्रसंग है, दोस्तों मेरे लिए सबसे अच्छे जो पाट साला मैं समझता ह जीवन की, भाशा की और दूसरी चीजों की, मैं फिल्म को ही समझता हूँ, और इनफेक्ट सच में मैं जब फिल्म देखने जाता हूँ, तो देखने कम जाता हूँ, मैं फिल्म को पढ़ने जादा जाता हूँ, उसे महसूस करने जादा जाता हूँ, इसलिए मैं इस तरह के उदारन आपरों के सामने पेश कर पाता हूं तो आप इसे यह मत समझ लिजेगा कि मैं इतना फिल्म प्रेमी हूँ कि सिनेमा हाल में बैठा रहता हूं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है उम्राव जान में एक चोटा सा अनुश्य है जो उम्राव जान है पात्र का नाम है महिला है वो चाहती है कि मैं भी गजल लिखू हूं ठीक है तो अपने उस्ताद के पास जाती है एक गजल लेकर कि देखे उस्ताद मैंने ये लिखी है इसको जड़ा सा आप देख लीजे मुझे इसे पढ़ने के बाद बताईए कि क्या करना चाहिए तो मित्रों वो लिख करके ले जाती है ये दिल तो क्या है आप मेरी जान लीजे ये वो लिख करके ले जाती है ये दिल तो क्या है आप मेरी जान लीजे नीचे की लाइन आपको मालूम है बस एक बार मेरा कहा मान लीजी यہ गजल की दो लाइन है तो शेर है तो मितने के उस ताहद इसको देखते हैं उसकी गजल को पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद उएक सलाह देते हैं कहते ही कि उमरावजां, यह जो तुमने लिखा है, यह दिल तो क्या है, अब ऐसा करो, इस तो को हटा दो, और उसकी जगद चीज शब्द रख दो, और फिर इसको पढ़ो, यह दिल चीज क्या है, आप मेरी जान लिजे, बस एक बार मेरा कहमान लिजे, मित्रों के वहले एक शब्द बदला गया है, तो की जगज चीज, अब आप थोड़ा इस पर विचार कीजे, प्लीज मेरी इतनी बात आप लोग भी माल लिया कीजे, कि जब मैं कहता हूँ ना कि इस पर थोड़ा सा विचार कीजे, थोड़ा सा इस पर अपनी घटनाओं को याद कीजे, उसे जोड करके देखिए, तो उतना कर लिया कीजे, कम से कम, मेरे मन की बात रह जाएगी, मेरे लिए ही कर लिया कीजे, सोच करके देखिए, और महसूस कीजे, भाशा महसूस करने की चीज है, कि ये दिल चीज क्या है, चीज कहने से क्या है, यार ये क्या माइने रखती है, और ये दि एकदम पकड़ लेते हैं और दिल को एकदम चीज में कनवर्ड करते ही हमारे दिमाग के सामने एक दृष्ष उभराता है मित्रों इसी लिए तो कहा गया है एक बहुत खुबसूरत शेर भी है इसके कि एक अंदाजें बया ही सब कुछ बदल देती है एक अंदाजें बया ही सब कुछ बदल देती है वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं रह गई है इतना सब कुछ कहा जा चुका है लिखा जा चुका है कि नई चीज ढूनना बड़ा मुश्किल है बस हम करते क्या है कि बात के कहने के अंदाज को बदल देते हैं यानि कि उस बात को हम अपनी भाशा में कहने लगते हैं तो उसका प्रभाव बढ़ जाता है मुझे ऐसा लगता है friends कि बहुत से student मुझे मिलते हैं और वो कहते हैं कि उनका पढ़ने में मन नहीं लगता है उनके रुची नहीं होती है, हे भगवान कहां से फसादिया, हे भगवान कब इससे मुक्ति मिल जाए, कोई भी चीज पढ़ने में उनका मन नहीं लगता हूँ, तो जो पढ़ रहे हैं, जब अर्दस्ती पढ़ रहे हैं, क्योंकि पढ़ना है, कुछ करना है, और करने के लिए पढ़ना जरूरी है, तो पढ़ रहे हैं, मैं कभी-कभी सोचता हूँ, कि उनके साथ ऐसा क्यों होता है, मेरी अपनी सीमा है, मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ है, पढ़ना तो मेरा सबसे बड़ा शौक है, मरुरंजन है, सब कुछ है, जीवन का आधार है, तो बैस शायद दूस क्योंकि वो पढ़ते समय जो भाशा का स्वाध होता है, वो नहीं ले पाते हैं, देखे हम भोजन करते हैं, खाना खाते हैं, तो हम जो खाना खाते हैं, जो भोजन करते हैं, पेट भरने के लिए करते हैं, भूख लगी है और हमें खाना खाना है, तो ठीक है हम खाना खा ले बेट भदने के लिए ही खाता है, लेकिन वह उसका स्वाद ले लेकर खाता है, उसे खाने में स्वाद आ रहा है, टेस्ट ले रहा है, तो मुझे लगता है कि अगर पढ़ने में हमें स्वाद आने लगे, मज़ा आने लगे, तो क्या सच में पढ़ना बोज हो जाएगा, पढ़ने का स्वाद लेने की स्थिती में अपने को पहुचा देते हैं, पढ़ने का स्वाद आने लगता है, क्योंकि मैंने देखा है कि इस्टुडेंट के पास भाषा की वो समझ नहीं है कि वो भाषा का स्वाद ले सके, भाषा का स्वाद नहीं लेते, वो भाषा को सिर्फ एक medium of communication मान लेते हैं कि ठीक है लिखने वाले ने लिख दिया है वो ये बात कहना चाहा रहा था वो जो कहना चाहा रहा था वो हम तक पहुँच गई अब हम उसे रख लेते हैं नहीं अगर हम भाशा के स्वाद का अनुभाव करने लगे भाशा के स्वाद को अब आपके लिए टेस्टी बन जाएगी मैं तो करके देखिया तो दोस्तों आज भी समय हो गया है और मुझे कुछ बहुत खुबसूरत उधारन आप सब को भाशा के देने थे तो मैं माफी चाहूँगा कि आज मैं अपने उस वाइदे को पूरा नहीं कर पा रहा हूँ लेकिन दो दिन के बाद मंडे को जब फिर आप सबसे मुलाकात होगी तो definitely मैं अपने इस वाइदे को पूरा करूँगा और उसके साथ ही मुझे लगता है कि हमारे ये टॉपिक भी काफी कुछ पूरा हो जाएगा तो दोस्तों दो दिनों के बाद फिर आप सबसे मुलाकात होगी और बाते होगी तब तक के लिए आप सबसे इजाज़त चाहूंगा नमस्कार प्रिएम कारे ये और उसके साथ है झाल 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 झाल